सर नीट का एग्जाम हो गया है और बहुत सारे बच्चे बहुत अच्छा नंबर लेकर के आ रहे हैं सर, मैसेज भी आ रहा है, आपके पास भी आ रहा है ना।
हाँ बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, मेरे पास भी आया, आपके पास भी आया है, बिल्कुल सही है।
तो इसमें जैसे एक हम लोग वीडियो लेकर के आए हैं आप लोगों के लिए, जिसमें कि कंप्लीट एनालिसिस देने वाले हैं कि कितने क्वेश्चंस ईजी हैं, कितने मॉडरेट हैं और कितने टफ थे।
यस
और इस एनालिसिस में सबसे खास बात क्या है कि एज अ टीचर नहीं हम लोग बनाए हैं, एज अ स्टूडेंट इस चीज़ को देखने की कोशिश करिए और बच्चों से बात करके, ठीक है।
यस
तो काफ़ी ऑथेंटिक और बहुत ही बेहतरीन है एनालिसिस, कंप्लीट देखिएगा, जिसमें कि हम लोग ना फिजिक्स में, फिजिकल केमिस्ट्री में कितने क्वेश्चंस आए हैं, ऑर्गेनिक में कितने आए हैं, इनऑर्गेनिक में कितने आए हैं, सारी चीज़ों को एक जगह पर एक साथ आपके सामने रखने वाले हैं।
बिल्कुल सर,
और दूसरी चीज़ कि कितने परसेंटेज हैं, हाँ 12th का हर एक चीज़, ठीक है।
बिल्कुल सर, 11th का 12th का कितना कितना वेट है।
तो अब देखते हैं, स्टार्ट करते हैं।
चलिए सर।
तो ऑर्गेनिक में देखो 16 क्वेश्चन सर आए हैं, है ना, और फिजिकल केमिस्ट्री में 18, इनऑर्गेनिक में 16।
बिल्कुल सर। 16।
सर एक बार थोड़ा सा आप थोड़ा बताइए, जैसे याद होगा हम लोग, मतलब मैं भी वीडियो बनाया था <laughs> कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से क्वेश्चंस ज़्यादा आएंगे, ठीक है, क्योंकि ऑर्गेनिक में ही ऐसा था कि ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कि चैप्टर्स रखे गए थे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर, आप बनाए थे। <laughs> हाँ।
फिजिकल में भी चैप्टर्स हटाए गए थे, सरफेस हटा था आपका, सॉलिड हटा था और गैसियस स्टेट हटा था, है ना, ये हटा था, 3 चैप्टर्स हटे थे।
नंबर तो उसमें ज़्यादा है बिल्कुल। सॉलिड गैसियस स्टेट हटा,
इनऑर्गेनिक में ढेर सारे चैप्टर्स हटे थे।
ढेर सारे चैप्टर हटे थे, लेकिन देखिए सर वेटेज वाइज बराबर वेटेज है,
वेटेज देखिए एकदम पूरा बराबर है, और फिजिकल का इस बार थोड़ा 2 ठो क्वेश्चन ज़्यादा पूछ दिया गया है, ठीक है।
दो क्वेश्चन ज़्यादा
तो और फिजिकल केमिस्ट्री के सर क्वेश्चन लेंदी भी थे।
लेंदी क्वेश्चन थे सर, बिल्कुल।
अब वो जो फैराडे वाला क्वेश्चन जो था वो मतलब कि मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चे उसको इग्नोर करते हैं।
हाँ एक सर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का क्वेश्चन था लास्ट में, अच्छे क्वेश्चन थे सर, ये बात।
हाँ वो भी क्वेश्चन था, मतलब अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछे थे, ठीक है, जिसको कैलकुलेट करने में टाइम लगता है। अब वो जो क्वेश्चन था फैराडे वाला, उसमें अब मैचिंग वाला क्वेश्चन है, 4 क्वेश्चन है, मतलब एक क्वेश्चन में 4 क्वेश्चन है।
हाँ हाँ चार क्वेश्चन, बिल्कुल सर बिल्कुल, लेकिन लेंदी ज़रूर है।
उसको टफ तो नहीं बोलेंगे लेकिन लेंदी जरूर है वो, ठीक है, लेंदी जरूर है।
यस
जैसे उसमें सर आपको ये भी पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रोलिसिस प्रोडक्ट क्या बनता है, ठीक है।
हाँ ये तो है, उसके बिना।
और उसमें था कि एक कई सारे में तो 1 मोल पूछा था कि एक में 1.5 मोल पूछ दिया था।
हाँ हाँ
तो ये सारी चीज़ें पता, कई बार बच्चे क्या करते हैं कि एन फैक्टर उनको याद रहता है, तो एन फैक्टर से टिक करेंगे तो गलत हो जाएगा, तुरंत गलत हो जाएगा, क्योंकि 1.5 मोल का भी पूछ दिया था, एन फैक्टर 1 मोल पे होता है, 1.5 मोल पे भी पूछ दिया था, ठीक है।
हाँ हाँ वो गलत है, ये तो बात सही है बिल्कुल सर।
तो ऐसे करके ना बहुत सारे मतलब कि केमिस्ट्री में तो इस बार खास करके थोड़ा सा पैटर्न जो है अजीब सा था थोड़ा सा, हाँ, मतलब जितने लोगों ने गेस किया <laughs> था सबका गेस लगभग फेल हो गया कि ऑर्गेनिक ज़्यादा आएगा, ऑर्गेनिक, और लोगों को था कि इनऑर्गेनिक कम आएगा।
थोड़ा अलग पैटर्न था इस बार से। हाँ हाँ
बट एनटीए ने सर एक चीज़ और भी, जेईई मेन में उसने ये दिखा दिया था कि इनऑर्गेनिक पे मेरा ध्यान अच्छा खासा है, है ना, इनऑर्गेनिक वहां पर भी बहुत ढंग से पूछा गया था।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा आगे बढ़ते हैं सर, थोड़ा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं जैसे कितने क्वेश्चन थे जो फिजिकल में इजी हैं।
हाँ सर बिल्कुल सर। इजी थे,
7 क्वेश्चन हैं फिजिकल में जो इजी थे, मॉडरेट 7 और डिफिकल्ट में 4 है।
डिफिकल्ट में चार आ गए हैं।
सर इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक आप बता दीजिए फटाफट से।
हाँ बिल्कुल। अब देखिए बच्चों, इनऑर्गेनिक में टोटल कितने थे आपके पास? 16 क्वेश्चन थे।
8 बहुत ज़्यादा इजी थे, ठीक है ना, जिसमें 5 आप मॉडरेट ले सकते हैं, 8, 5 और 3 डिफिकल्ट आपके माने जाएंगे। उसमें सर सॉल्ट वाले क्वेश्चन आप ले सकते हैं, 2 क्वेश्चन सॉल्ट एनालिसिस के थे,
हाँ थोड़े से एक्चुअली ना सर ये पता नहीं था बच्चों को कि इस बार किस तरह का आएगा।
किस तरह का क्वेश्चन आएगा, बिल्कुल।
नीट में पहले सॉलिड एनालिसिस का क्वेश्चन आता नहीं था, ठीक है।
हाँ सर,
इस बार एक तरीके से बोल सकते हैं कि एडिशन हुआ है, है ना।
एक organic,
और ये आप organic में देख सकते हैं कि इजी 6 था सर, और ऑर्गेनिक रिलेटिवली इजी आया था।
yes sir, relatively practice अगर आपकी है।
अब देख रहे हैं डिफिकल्ट में भी 2 ही क्वेश्चन है, मॉडरेट 8 है। और सोचिए ना फैलिंग सॉल्यूशन का पूछा था कि ए और बी क्या होगा, ठीक है, वो भी आसान था काफ़ी।
हाँ, ए और बी क्या होगा बताइए, एकदम डेटाबेस
और टोटल क्वेश्चंस इजी 21, मॉडरेट 20 और डिफिकल्ट 9।
20 डिफिकल्ट,
तो मुझे लगता है कि सर इतना क्वेश्चन तो कर ही लेगा बच्चा।
इतना तो आराम से कर लेगा।
और जैसे अगर मान लीजिए डिफिकल्ट भी था तो वो शायद ज़्यादातर क्वेश्चन सेक्शन बी में थे, कुछ क्वेश्चन थे, मतलब कुछ क्वेश्चन मेन थे।
हाँ यस सर, उसमें आप स्किप कर सकते थे क्वेश्चन
हाँ कुछ क्वेश्चन मेन में थे, जैसे कि फ्राइडे वाला जो क्वेश्चन था सर एकदम मतलब कि 35 वाले में था, ठीक है, वो मतलब कि ईजी तो नहीं माना जाएगा, <laughs> लेंदी था वो।
वो बिल्कुल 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 वो इजी नहीं था। अब सर एक अच्छा अटेम्प्ट स्टूडेंट का आप क्या मानेंगे केमिस्ट्री में?
केमिस्ट्री में सर अगर वो मतलब कि 42 क्वेश्चन अगर सही किया है, 42 मतलब 40 से लेकर के 40 से 42 क्वेश्चन सही किया है, यानी कि सही काम किया है उसने।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये तो है। हाँ तो भाई बच्चों, अगर 40 क्वेश्चन तक आप अच्छे से करके आए हो तब आप बहुत अच्छे नंबर एक्सपेक्ट कर सकते हो।
हाँ कर सकते हो, बहुत अच्छा नंबर आ जाएगा आपको।
बिल्कुल सही।
अच्छा एक चीज़ और भी है सर, अपने पास ना एक टूल है, जैसे नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा उसका, उस पर आप देख सकते हो ना नंबर डाल करके अपना कितने एक्सपेक्टेड आपका रैंक आ सकता है, वो एक अपना फिगर बता देगा ताकि आपका माइंड जो है थोड़ा रिलैक्स हो जाए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल उसी की marks versus rank predictor tool है।
हाँ, और अगर आप ना हम लोगों से यूट्यूब से ही सिर्फ प्रिपरेशन किए हो तो ज़रूर आप कमेंट में बताना, टीम आपसे कनेक्ट करेगी और आपसे बातचीत करेगी, ठीक है। आप पढ़े हो तो ज़रूर हम लोग उसका चाहेंगे कि आप, हाँ हाँ
बिल्कुल चाहेंगे कि बच्चों तुम बताओ हमें कि तुम्हें किस तरीके से फायदा हुआ।
हाँ बिल्कुल ठीक है। जैसे अब होता है ना कि सर हम लोग ये भी कर रहे हैं कोशिश कि इनको मान लीजिए कुछ बच्चे होंगे ऐसे जिनका नंबर थोड़ा सा बॉर्डर लाइन पे होगा, तो उनको कैसे अच्छा कॉलेज मिल सकता है, यानी काउंसलिंग में भी हम लोग मदद करने की कोशिश पूरी करेंगे, ठीक है।
हाँ यस, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर,
नेक्स्ट है आपका chapter wise weightage, ये काफ़ी शानदार है, कितने कितने क्वेश्चन किसकी चैप्टर से पूछे गए हैं सर, इसको थोड़ा एक बार बता दीजिए फटाफट से।
chapter wise weightage, बिल्कुल सर। हाँ देखो बच्चों, बात करेंगे फिजिकल की। अगर यार मोल के 3 क्वेश्चन आए हैं, मोल कंसेप्ट के 3 क्वेश्चन आए हैं।
3 क्वेश्चन आए हैं, हर एक साल पूछ रहा है ऐसा मोल कॉन्सेप्ट, हर एक साल पूछ रहा है।
अब देखिए सर बहुत आसान थे। हाँ ऐसा नहीं है, हर साल क्वेश्चन आ रहा है।
हाँ
एटॉमिक स्ट्रक्चर के 2 आ गए, थर्मोडायनेमिक्स के 2 बड़े आसान से क्वेश्चन थे, एक वर्क डन वाला था जिसमें और एक मैचिंग था सर।
हाँ इजी क्वेश्चन था, मैचिंग वाला था,
इक्विलिब्रियम के 3 क्वेश्चन थे जिसमें सर एक तो मैं मानूंगा कि थोड़ा वो डिफिकल्ट था, लेकिन क्या था वो नेक्स्ट 15 वाले क्वेश्चन था, सेक्शन बी में था।
डिफिकल्ट था,
रेडॉक्स का एक क्वेश्चन था, इलेक्ट्रो के 2 क्वेश्चन थे जिसमें से एक आपको वो हमेशा याद रहेगा वो क्वेश्चन सर कैसा था वो।
<laughs> लेंथी वाला क्वेश्चन जो था, हाँ
केमिकल काइनेटिक्स के 3 क्वेश्चन थे जो कि रिलेटिवली ठीक माने जाएंगे।
इजी आया था।
सॉल्यूशंस के 2 क्वेश्चन थे सर।
लेकिन इस बार केमिकल काइनेटिक्स और मोल ने ज़्यादा बाजी मार लिया है।
हाँ सर, 2 चैप्टर सर, आयनिक इक्विलिब्रियम इजी।
एक्चुअली इक्विलिब्रियम में सर 2 चैप्टर्स हैं, एक केमिकल इक्विलिब्रियम है और आयनिक है, और सर दोनों से क्वेश्चन मतलब कि ईजी पूछा गया था इस बार,
अब देखो थर्मोडायनेमिक्स इक्विलिब्रियम मिला के टोटल 5 क्वेश्चन आ गए।
5 क्वेश्चन हो गए। और जैसे एक चीज़ ना ये भी इनको थोड़ा ध्यान रखना है कि स्ट्रक्चर ऑफ एटम जो है ये फिजिक्स में भी है, तो 2 क्वेश्चन, और थर्मो भी फिजिक्स में है, तो 2-4 क्वेश्चन, यानी कि आप देखोगे फिजिक्स में तो उसमें भी 2-3 क्वेश्चन पूछे गए होंगे इससे स्ट्रक्चर ऑफ एटम से, मॉडर्न फिजिक्स जो वाला पार्ट जो होता है, है ना।
हाँ यस यस बिल्कुल आया आया है सर।
तो अब 18 क्वेश्चंस आप देख सकते हैं कि फिजिकल केमिस्ट्री से पूछा गया है।
फिजिकल केमिस्ट्री
और बच्चे ना फिजिकल केमिस्ट्री को थोड़ा सा लाइटली ले रहे थे, खास करके मोल कॉन्सेप्ट को।
लाइटली ले रहे थे मोल को,
अब मोल का ना रेगुलर हर एक साल क्वेश्चन पूछा जा रहा है स्टाइकोमेट्री से, बार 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 पूछ रहा है।
बिल्कुल आ रहा है सर, बहुत आ रहा है सर,
स्टाइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट अगर लगे, स्टाइकोमेट्रिक कैलकुलेशन अगर किसी का क्लियर नहीं है तो बड़ी मुश्किल है। लेकिन सर क्वेश्चन ऐसा नहीं था कि बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन था, आसान क्वेश्चन था।
बहुत डिफिकल्ट नहीं था सर, बहुत डिफिकल्ट।
जो जानता है बेसिक प्रिंसिपल, जो बेसिक कॉन्सेप्ट जानता है वो आराम से सॉल्व कर ले जाएगा।
यस चलिए सर,
ठीक है, ऑर्गेनिक का देखते हैं जरा। ऑर्गेनिक में पहला जो चैप्टर है सर, इसे 3 क्वेश्चन है। पहले चैप्टर में जरा चैप्टर बता दीजिए कौन कौन सा चैप्टर है।
3 क्वेश्चन। <laughs> बच्चों
ये पहला चैप्टर और इसके एनसीईआरटी के हिसाब से एक चैप्टर है, बट ऑर्गेनिक के हिसाब से 3-4 चैप्टर है।
हाँ, IUPAC है और क्वेश्चन था भी सर, GOC है, आइसोमेरिज्म है, बिल्कुल आया, स्टेबिलिटी का क्वेश्चन आया था सर।
हाँ, जीओसी है, हाँ, कार्बोकैटायन का पूछा था ना, हाँ तो वो भी है।
हाइड्रोकार्बन के 2 क्वेश्चन है,
हाइड्रोकार्बन के 2 क्वेश्चन है, हैलोअल्केन्स हैलोएरेन्स के 2 क्वेश्चन है, एल्कोहल फिनोल ईथर हमेशा बाजी मारता है, इस बार भी मारा है, एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड मारता है, बाजी मारा है।
बिल्कुल सर, मार
एमीन छोटा चैप्टर है, ये सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछता है बार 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 बार।
2 क्वेश्चन है, बताइए सर बार बार।
देखिए हाइड्रोकार्बन सर, इसमें एल्कीन है, एल्केन है, अल्काइन है, फिर उसके बाद उसका एरोमेटिक है, है ना, और इससे मात्र 2 क्वेश्चन।
अल्केन है, अल्काइन है, अरोमेटिक है, बिल्कुल सर,
मतलब कि बहुत मोटा चैप्टर है ये हाइड्रोकार्बन, सबसे बड़ा चैप्टर है ये, मैक्सिमम रिएक्शन तो इसी में कवर हो जाता है।
बताइए। लेंथ वाइज काफी लंबा है, हाँ सबसे बड़ा, बिल्कुल सर, सारे।